Hello friends, welcome to my YouTube channel study geography. I hope you are doing great. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे PhD admission के नोटिफिकेशन के बारे में, जिसका एकेडमिक सेशन 2023 और 24 का है। ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से आई हुई PhD admission के लिए नोटिफिकेशन है। काफ़ी बेहतरीन यूनिवर्सिटी है और ये यूनिवर्सिटी लोकेटेड है आपके उत्तर प्रदेश में। यहाँ से PhD admission के लिए फुल टाइम और पार्ट टाइम दोनों से ही Notification आया हुआ है, दोनों में ही आप PhD कर सकते हैं, यानी दोनों में से किसी एक में। अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं या कोई किसी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं और पार्ट टाइम PhD करना चाहते हैं, फुल टाइम और पार्ट टाइम में सिर्फ इतना अंतर होता है, जो पार्ट टाइम PhD होता है वो आप अपने जॉब या अपने वर्क के साथ में कर सकते हैं और यहाँ पे जो आपका टाइम होता है, टाइम यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा लगता है, ठीक है। और यहाँ पे वैकेंट सीट की बात करूँ तो वैकेंट सीट आपके यहाँ पे 30 दी गई है और अवेलेबल सीट भी यहाँ पे दी गई है, उसे हम लोग नोटिफिकेशन में ही देखेंगे। एलिजिबिलिटी अगर सिर्फ आपके पास मास्टर डिग्री है विद 55% मार्क्स के साथ, अगर आप रिजर्व कैटेगरी के आते हैं तो आपको कुछ छूट यहाँ पे दी जाएगी। यहाँ पे जो आपके सिलेक्शन का प्रोसेस होगा वो एंट्रेंस एग्जाम और इंटरव्यू के थ्रू ही होगा। तो चलिए देखते हैं यूनिवर्सिटी कौन सी है और सारी डिटेल्स को इस वीडियो में हम लोग कवर करते हैं। यूनिवर्सिटी की बात करें तो यूनिवर्सिटी है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय लखनऊ, उत्तर प्रदेश। ये उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में लोकेटेड है। यहाँ से यहाँ पे रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म को इनवाइट किया गया है और इसमें जो एकेडमिक सेशन दिया गया है फुल टाइम और pass पा, sorry part time PhD programme में एडमिशन के लिए दिया गया है और एकेडमिक सेशन इसमें 2022-23 का है, ठीक है। हालांकि ये 23 में हो रहा है लेकिन ये पहले का एडमिशन इसमें भर रहे हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी सबसे पहले देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी दिया गया है आपके पास आ, मास्टर डिग्री होना चाहिए, मास्टर डिग्री होना चाहिए विद 55% मार्क्स के साथ में। अगर आपका ग्रेडिंग पॉइंट है तो बी ग्रेड का होना चाहिए। 5% का यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया जा रहा है S T S sorry S T S C O B C different able candidate को, ठीक है। या फिर जिनका मास्टर डिग्री 19 सितंबर 1991 के पहले का है उनको भी यहाँ पे 5% की छूट दी जा रही है। यहाँ पे दिया गया है कि जो पर्सन अभी एमफिल कर रहे हैं और उनका वाइबा अभी पेंडिंग में है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट स्कॉलरशिप होल्डर हैं वो यहाँ पे रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट यानी रेट के एग्ज़ाम से वो एग्जेम्प्टेड होंगे, उन्हें डायरेक्ट इंटरव्यू में अपीयर होना होगा, ठीक है। और देख लेते हैं एडमिशन का जो प्रोसेस दिया गया है आपका फुल टाइम और पार्ट टाइम प्रोग्राम में आप एडमिशन ले सकते हैं। पार्ट टाइम में कुछ कंडीशन है, जैसे कि आप एम्प्लॉयड हैं तो आपको एनओसी देना होगा, यानी, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना होगा, ठीक है। और आपका जो पार्ट टाइम PhD है वो उसका ड्यूरेशन जो है मतलब पूरे होल पीरियड में आपको पर सेमेस्टर कम से कम छः दिन वहाँ पे प्रेजेंट होना पड़ेगा। फुल टाइम PhD के लिए सारी डिटेल्स दी गई है, जैसे कि आपकी मिनिमम जो ड्यूरेशन होगा वो तीन साल का होगा, मैक्सिमम आपका छः साल का होगा और ये सारी लोकेशन वगैरह भी दी गई है। पार्ट टाइम प्रोग्राम के लिए दिया गया है कि मिनिमम ड्यूरेशन आपका पाँच साल का होगा और मैक्सिमम ड्यूरेशन आपका आठ साल का यहाँ पे रहेगा, ठीक है। फुल टाइम PhD के लिए जो प्रोसीजर होगा एडमिशन के लिए वो दिया गया है कि आपका रेट का एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे रेट का एग्ज़ाम होगा जिसका कि वेटेज दिया जा रहा है सत्तर परसेंट और आपका इंटरव्यू रहेगा जिसका वेटेज रहेगा थर्टी परसेंट, ठीक है। यहाँ पे इंक्लूडिंग वेटेज दिया गया है J R F NET U P SLET का। इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है और क्या होगा आपका, हाँ टेस्ट होगा, एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा जिसमें कि जो पासिंग मार्क पासिंग मार्क्स रखे गए रखे जाएंगे वो फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको लाना यहाँ पे कंपलसरी होगा, तब आप यहाँ पे क्वालिफाई कर, कर लेंगे। यहाँ पे फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है O B C S C S T candidate को। इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है कि जो भी रेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेंगे वो इंटरव्यू में अपीयर होंगे। सभी कैंडिडेट को रेट के एग्ज़ाम में अपीयर होना कंपलसरी होगा। पार्ट टाइम में भी सेम प्रोसीजर है, इसी प्रोसीजर से आप आगे बढ़ेंगे। एंट्रेंस टेस्ट जो होगा यहाँ पे 50 परसेंट जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके रिसर्च मेथोडोलॉजी से आएंगे और 50 परसेंट आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक होंगे। यहाँ पे 140 क्वेश्चन आपके रहेंगे, 70 क्वेश्चन रिसर्च से, 70 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से। टोटल जो आपका ड्यूरेशन रहेगा वो आपका ढाई घंटे का यहाँ पे रहेगा। पार्ट टाइम के लिए भी आप एक बार देख लें। यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं वैकेंट सीट यहाँ दिया गया है और सब्जेक्ट मैं यहाँ पे कर दे रही हूँ रीड आउट, बाकी आप वैकेंट सीट देख लीजिएगा, ठीक है। अरबी दिया गया है, उर्दू है, English and modern European and Asian language है, कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, होम साइंस दिया गया है, इसमें स्पेशलाइजेशन दिया गया है ह्यूमन डेवलपमेंट, ठीक है। नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो है journalism and mass communication, next commerce है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है और एजुकेशन है। टोटल जो वैकेंट सीट है आपकी वो तीस यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे अवेलेबल सीट भी दी गई है, इसे आप एक बार ज़रूर देखिएगा। जो एंट्रेंस एग्ज़ाम में क्वालिफाई हो जाएंगे उनके लिए इंटरव्यू का यहाँ पे आ, सारा प्रोसीजर रखा गया है। मेरिट बेस पे आपका जो एडमिशन होगा वो होगा और मेरिट बनाई जाएगी आपके एंट्रेंस टेस्ट और इंटरव्यू पे। एंट्रेंस टेस्ट आपके 140 मार्क्स का है और इंटरव्यू 60 मार्क्स का है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जैसे कि सारी जो डिटेल है या डिटेल इंफॉर्मेशन है वो आपको यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। अगर आप डिपॉजिट नहीं कर रहे हैं यानी फ़ी पेमेंट के बिना आपका आपके फॉर्म वैलिड नहीं होगा और जो डिपॉजिट है यानी कि अगर आपने एक बार फ़ी पेमेंट कर दिया है तो वो नॉन रिफंडेबल होगा। एक बार आप इसे ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे कोई भी निगेटिव मार्क्स नहीं दिए जाएंगे आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम में।
जो आपका ये देख लेते हैं हम लोग application फ़ी। application फ़ी यहाँ पे दो हज़ार रुपया रखा गया है अनरिजर्व ओबीसी के लिए, डेढ़ सौ, डेढ़ हज़ार रुपया है यानी पंद्रह सौ रुपया रखा गया है एस सी एस टी और फिजिकली चैलेंज कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और लास्ट डेट देख, इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग हो गया है, स्टार्ट हो गया है इकतीस दिसंबर से ही। लास्ट डेट जो दी गई है, लास्ट डेट आपकी है उन्नीस जनवरी, लेकिन ये लास्ट डेट जो है वो विदाउट लेट फ़ी है। अगर आप लेट फ़ी के साथ, जो कि लेट फ़ी आपका रखा गया एक हज़ार रुपये, इसके साथ में अगर आप फॉर्म सबमिट करना चाहते हैं तो आप सत्ताईस जनवरी तक फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। एंट्रेंस एग्ज़ाम जो आपका एंट्रेंस टेस्ट का एडमिट कार्ड होगा वो आपका सत्ता तीस जनवरी तक आ जाएगा और एंट्रेंस टेस्ट आपका होगा पाँच फरवरी को, ठीक है। सारी डिटेल्स हम लोगों ने देख लिया, फिर भी कोई क्वेरी हो या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you friends.